Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dynamic Knowledge Guru पे। मेरा नाम है विकास और फ्रेंड्स आज हम watch table test पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे। सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं और बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर होने वाला है। तो फ्रेंड्स एक बात मैं बताना चाहूँगा, देखो क्वेश्चंस ऐसा आपने बहुत सारी बुक्स देखी होंगी, उसमें क्वेश्चन का लेवल डिफरेंट देखा होगा। तो एग्ज़ाम में होगा क्या फ्रेंड्स कि हर लेवल के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको एकदम हाई लेवल के सारे के सारे क्वेश्चन मिल जाएँ, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। ऐसा होगा कि हाई लेवल के हैं तो हो सकता है यहाँ पे एक से दो या मैक्सिमम तीन क्वेश्चन यहाँ से मिलें। ईजी होगा, उसमें से भी दो तीन क्वेश्चन वहाँ से मिलेंगे। तो आपको तैयारी इस हिसाब से करनी है कि सारे टाइप के क्वेश्चन आप कर सकें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो क्वेश्चन का लेवल है इस बार, जैसे कि लास्ट वीडियो में क्वेश्चन का लेवल हाई था, यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे ऐसा है कि क्वेश्चन का लेवल मॉडरेट और कह सकते हो ईजी है, लेकिन ईजी उनके लिए है जिनके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हैं। और अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आपके लिए भी ये वीडियो देखने के बाद ये बहुत ज़्यादा ईजी लगने लगेंगे। अच्छा फ्रेंड्स, एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि यहाँ पे मैंने देखा है कि आप लोग जो लोग मेरे से पहले से ऐड हैं और जो लोग अब ऐड हुए हैं उनमें थोड़ा सा डिफरेंस ये है, जो लोग पहले से ऐड हैं, जाहिर सी बात है कि जो लोग पहले से ऐड हैं वो लोग पहले से ही मतलब इतना उनमें कॉन्फिडेंस था कि उन्हें लगता था कि हाँ मेरा साइकोलॉजिकल टेस्ट के लिए कॉल आएगा और मेरा मुझे तैयारी करनी चाहिए। तो वो लोग और जो लोग अब ऐड हुए हैं इनमें एक आपको मैं डिफरेंस बताऊं कि ये जो नए लोग हैं ये लोग पहली बात तो मतलब खुद को पता नहीं क्या समझते हैं और कमेंट उल्टे सीधे कमेंट करते हैं। और बाकी जो पहले से लोग ऐड हैं उनमें ऐसा कुछ नहीं है। एक मैं बताऊं, आ, आज मैंने जब देखा था कमेंट सेक्शन में तो कोई एक चैनल है बिहारी आईएएस करके, बिहारी आईएएस ऐसे करके कुछ चैनल है। फ़िलहाल तो उस बंदे ने कोई भी अपना वीडियो नहीं डाला है, दो हज़ार उसके सब्सक्राइबर हैं, तो कोई भी वीडियो नहीं, दूसरे के कॉमन वीडियोस डाले हैं। और वो बंदा मेरे से जो मेरे, मैंने लास्ट टेबल का वीडियो डाला उसमें मेरे को समझा रहा है कि ये करके बताओ वो करके बताओ। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि देखो आप लोग चैनल बना लेते हो, अच्छी बात है, आप लोग चैनल बना रहे हो, लेकिन खुद तो कुछ होता नहीं है तो दूसरों पे कमियां निकालना ये एक सॉल्यूशन नहीं है। और आप उल्टे सीधे शब्द कहेंगे तो वो भी गलत है, क्योंकि आप लोगों को शायद पता होगा, भले ही बिहार में कोचिंग का हब है साइकोलॉजिकल कोचिंग का, लेकिन मेरे यहाँ पे जितने भी सब्सक्राइबर हैं इसमें थर्टी परसेंट मैं मान के चलता हूँ कि जो हमारे Friends ऐड हैं वो बिहार से ऐड हैं, और जो कि बहुत अच्छे तरीके से बात करना जा, मतलब जानते हैं। आप दो चार लोगों की वजह से उन लोगों की भी रेपुटेशन ख़राब होती है, इवन पूरे बिहार की ख़राब होती है, तो उस उसकी गरिमा को बनाए रहें, ठीक है। आप लोगों को मतलब स्पेशली इन बिहारी आईएएस को आपके जो घर वालों ने संस्कार दिए हैं उसकी वजह से आप पूरे बिहार को बदनाम ना करें, ठीक है। तो यही मैं कहना चाहूँगा। बाकी का आ, कोई कहने का मतलब नहीं है, समझाने कोई मतलब नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। चलिए Friends देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पे क्वेश्चन का लेवल जैसे कि मैंने बताया कि मॉडरेट है और बहुत ही मतलब यहाँ पे ये मान के चलो कि इस टाइप का क्वेश्चन आपको दो से तीन क्वेश्चन एग्जाम में श्योर मिलने वाला है। चलिए Friends स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर वन बाइलैंग्वेल है, नीचे इंग्लिश में भी है। ऊपर बाएं कोने से आरंभ करते हुए, ऊपर बाएं कोने, देखो Friends बायां मतलब लेफ्ट होता है, इतना तो आपको पता ही चल गया होगा। लेफ्ट कोने से आरंभ करते हुए, देखो ऊपर भी है और बायां भी है, तो बायां मतलब इधर हो गया लेफ्ट, इधर हो गया राइट, और ऊपर है तो ऊपर लेफ्ट ये हो गया, मतलब यहाँ से स्टार्ट करते हुए कॉलम ई की ओर जाएं, तो कॉलम ई की ओर ऐसे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ की ओर जाएं, फिर नीचे रो ई ई तक जाएं, फिर नीचे रो ई तक जाएं, इस तरीके से नीचे रो ई तक आ जाओ। वह कौन सा अंक है जो केवल एक बार आया, ये चीज़ पूछा तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे देख लो कि जो एक है, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, दो भी दो बार है, तीन भी यहाँ है, चार भी चार है, तो ये पाँच है, ये सिर्फ एक बार आया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव। बहुत ही सिंपल है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पहली रो में दाएं कॉलम सी तक और फिर नीचे रो सी तक जाने पर वह कौन सा अंक है जो केवल एक बार आया है। क्वेश्चन लगभग इस टाइप का ज़रूर आपको मिलेगा। तो यहाँ पे देखें, पहली रो में दाएं, दाएं मतलब राइट, कॉलम सी तक, कॉलम सी तक जाना है। कॉलम सी मीन्स ये है कि जैसे ए, इसे ए बी सी डी ये भी कह सकते हैं। पहली रो में, तो पहली रो कौन सी है, ये है पहली रो, और कॉलम सी तक जाएं मतलब यहाँ तक जाएं, यहाँ तक, फिर नीचे रो सी तक आएँ, फिर नीचे यहाँ से ये ऐसे करके रो सी तक। तो यहाँ पे ये एक दो तीन है, यहाँ पे Friends A B C D E कर लो, ये यहाँ पे थोड़ी सी मतलब टेबल में मिस्टेक सी हो गई है, तो यहाँ ए बी सी कर लो। तो ये है कि यहाँ तक आने के बाद रो सी तक आए तो कह रहे हैं कि वह कौन सा अंक है जो केवल एक बार आया। तो यहाँ पे भी देख लो एक दो तीन और एक दो तीन, तो ये तीन है जो केवल एक बार आया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला question, question number three. Question number three देखते हैं, यदि रो ए एवं बी को उल्टा दिया जाए तो रो ए और बी को, तो ए बी यहाँ पे थोड़ा सा भाई A B C D E, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो रो ए तथा बी को उल्टा कर दिया जाए तो रो ए और बी उल्टा करने का मतलब है इसे पलट के लिख दिया जाए, लेकिन हमें बिल्कुल नहीं करना है। और बी को भी पलट के लिखना है, तो पलट के देखो लिखना ऐसे कि जैसे एक दो तीन चार पाँच है तो ऐसे करके लिख दिया जाएगा पाँच चार तीन दो एक, और इसे लिख दिया जाएगा four three <clears throat> two one five ऐसे करके। तो कह रहे हैं तो कॉलम सी में तीन और एक के बीच अंक क्या होगा, तो कॉलम सी ये है, तीन और एक के बीच का अंक क्या होगा, ये वाला पूछ रहे हैं। तो देखो इसे अगर पलट भी दिया जाएगा तो बीच वाला अंक तो सेम रहेगा, अगर इसे पलट दिया जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा four three two one five, तो ये टू तो सेम ही रहेगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। चलिए देखते हैं question number four. Question number four में क्या है, यदि कॉलम बी के सभी अंक उलट दिए जाएं तो रो बी में पाँच एवं दो के बीच में कौन सा अंक आएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन आप देख रहे हो कि पहले भी था, तो इस टाइप का क्वेश्चन आता रहता है एग्जाम में। तो यहाँ पे ये डी कर लो और यहाँ पे ई। यदि कॉलम बी के सभी अंक उलट दिए जाएं, कॉलम बी के सभी अंक उलट दिए जाएं, ये अंक पलटने हैं, ठीक है, जाएं तो रो बी में पाँच और दो के बीच में क्या आएगा, तो पाँच ये रहा, दो ये रहा, तो इनके बीच में अभी तो ये है, लेकिन जब पलट दिया जाएगा तो ये फोर पहुंच जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर। चलिए देखते हैं अगला question, question number five. Question number five देखते हैं। इस प्रश्न का उत्तर वह होगा जो रो डी को उलटने के बाद दो और पाँच के बीच आएगा। तो रो डी कौन सा है, जैसे मैंने बताया था, ये A B C D E और यहाँ पे A B C D E. अब देख लो इस प्रश्न का उत्तर वह होगा जो रो डी को उलटने के बाद, तो रो डी ये है, ये रो, इसे उलटने के बाद मतलब इसे पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, two one five four three. इसको उलटने के बाद दो और पाँच के बीच क्या होगा, तो दो और पाँच है कहाँ पे, दो ये रहा, पाँच ये रहा, तो इनके बीच में क्या होगा, एक होगा। और ये चीज़ यहाँ से भी देख सकते थे, पलटने से पहले भी अगर दो और पाँच के बीच में अगर हम यहाँ पे देखते दो और पाँच के बीच में तब भी एक था, यही आंसर हो जाता है, क्योंकि कैसे भी इसे पलटोगे तो बीच में तो ये रहेगा ही रहेगा। तो फिफ्थ का आंसर क्या हो जाएगा, वन। चलिए देखते हैं question number six.
ऐसा कौन सा अंक है जो रो ई के अंक पाँच के सबसे ऊपर है? तो रो ई बहुत स्पीड से देखें, अंक पाँच इसके सबसे ऊपर कौन सा है? फोर। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन होंगे इन्हें दस सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो इसी हिसाब से ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत प्लस पॉइंट रहेंगे और ये क्वेश्चन जो दस क्वेश्चन होंगे उसमें बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं कि ये नीचे होंगे, एट्थ पे, नाइन्थ पे या टेंथ पे। तो आपको यहाँ तक तो पहुँचना ही पहुँचना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। रो बी के अंक थ्री, रो बी के अंक थ्री के ऊपर वाले अंक के बाएं ओर कौन सा अंक होगा? रो बी, तो यहाँ पे फिर से एक बार लिख लेते हैं A B C D E, A B C D E, ठीक है। तो रो बी के अंक थ्री, तो रो बी के अंक थ्री ये अंक हो गया। थ्री के ऊपर वाले अंक, तो इसके ऊपर वाले अंक के बाएं ओर कौन सा अंक है? तो बायां मतलब लेफ्ट, तो बायां मतलब लेफ्ट, इसके लेफ्ट अंक कौन सा है? तो ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री। चलिए देखते हैं question number last, second last question nine. तो यहाँ पे लिख लेते हैं A B C D, A B C D E और ए बी सी डी ई। तो यहाँ पे देखते हैं रो ए और एवं सी को उलट दिया जाए तो रो बी में तीन के नीचे कौन सा अंक होगा? तो रो ए को इसको और इसको और इसको पलट दिया जाए तो रो बी में तीन के नीचे कौन सा अंक होगा? तो इन्हें इन्हें पलटना है, इसे और इसे। तो ये कह रहे हैं रो बी में तीन के नीचे कौन सा अंक होगा? इसके नीचे वाला ये। तो अभी तो टू है, लेकिन जब इसे पलटा जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फाइव आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फाइव। चलिए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन में देखते हैं कौन सा ऐसा अंक है जो रो बी में तीन के, कौन सा ऐसा अंक है जो रो बी में तीन के, रो बी के तीन अंक के दाईं ओर आता है, दाईं मतलब राइट, तो ये क्या हो जाएगा? फोर, ठीक है। ऐसा कौन सा अंक है जो रो बी के तीन अंक के दाईं ओर आता है, तो क्या ये इसका दाईं ओर हो जाएगा? फोर। तो Friends ये क्वेश्चन बहुत आसान थे, लेकिन आपको एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बाकी का मस्त रहें, स्वस्थ रहें और प्रैक्टिस करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.